असलाम वालेकुम नाजी ओपी टीवी ग्लोबल के साथ मैं हूँ बजी हाब दुलकादिर सबसे पहले शामेंट करते हैं हैडलाइन अरज की तपिश तेज दर्जा हरारत उपर बहुत उपर सिंग और पंजाब में शवीद गर्मी रहीमियार खान और जैकबाबाग में सबसे ज्यादा दर्जा हरारत 46 डिगरी रेकॉर्ड बहावलपूर में 45, फैसलाबाद में 44, मुल्तान और लहुर में पारा 45 डिगरी तक जा पहुँचा सखर, लाड़काना, कंबर, उमर, पूर्ट में दर्जा हरारत 45 डिगरी रेकॉर्ड, कराची में दर्जा हरारत 34 डिगरी हो गया, इसलामबाद में 38 और पिशावर में पाला 49 डिगरी तक जा पहुँचा खबरदार होशियार, लाहूर, फैसलाबाद, मुल्तान, सरगोधा, हैदराबाद, लाड़काना और सक्कर समेथ, फंजाब और संग के बेश्टर शहरों में आज से हीट वेव का फत्रा, महक में मौसमियात में इंतबा जारी कर दिया, दर्जा हरारत मामूल से 4-6 डिगरी स 27 में तक जारी रहेगी, शबीद गर्मी में बिजली का शॉर्ट फॉल बढ़ने लगा, मुल्क भर में बिजली का शॉर्ट फॉल 5,845 मेगा वाट तक पहुँच गया, बिजली की तलब 24,500 मेगा वाट और पैदावार 18,655 मेगा वाट है, देही इलाकों में लोड शेडिं में कहा मौझूदा काबिना के तमाम अराकीन तनखा नहीं ले रहे, विजली और गैस के बिल वुजरा खुद जमा करवा रहे हैं, सेनेट इजलास में वकफा सवलात के दौरान मजीद कहा, हुकूमतों का काम कारोबार चलाना नहीं होता, इसलिए हम लिजी सरकारी शराकत स आगे बढ़ाना चाहते हैं, गुजशता साल रेलवेस का सालाना बजट 110 अरब रुपे था, बजट में से तनकाहों पर 35 अरब और पेंशन पर 38 अरब 90 करोड रुपे खर्च हुए, तरक्याती कामों पर खर्च के लिए कुछ नहीं रह जाता, गुजशता साल रेलवेस को 63 अरब 25 करोड रुपे खर्च हुए, तरक्याती कोट लगपर जेल से रहा लहुर में घर मुंतकिल हो गए, लहुर हाई कोट ने पंजाब इस्वली में भरतियों के केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया, कहा, सुप्रीम कोट के हालिया फैसलों के मताबक प्रोसीक्यूशन क की जिम्मेदारी है के मुल्जम पर जुर्म साबित करे, सरकारी वकील बताने से कासिर रहे के एफ आयार वाकए के दो साल बाद क्यूं काटी गए, परवेज जलाही ने कहा, मुश्किल वक्त में दुआएं करने वालों का मश्कूर हूँ, गुजराग के आवाम से ज्यादत इतिफाक ना हो सका, शेख वकास अकरम के अदम इतिफाक पर पहनी मरतबा चेर्मेन वोटिंग से बनाए जारे का इमकान पीपल्स पार्टी का पलड़ा भारी है, तो में कमी करके बिजली के टारिफ में आच रुपए फी यूनिट कमी हो सकती है, पावर डिविजन की आई इमेफ मिशन को सोलर फैनल की पॉलिसी के हवाले से भी बताया गया, वजीर मुसदिक मलिक ने कहा, बिजली की खीमत पचास पीसद हो सकती है, कैपस्टी पेमेंट को कम से कम करने के लिए काम जारी है, तवनाई महंगी होने की वज़ा से अवाम की कोटे खरीद से बाहर है, स्टॉक मार्किट में मुस्बंत रुजान, हंडर्ड इंडेक्स में सौसे जाई पॉइंस का इजाफा, दौराने ट्रेडिंग इंडेक्स 75,000 पॉइंस से उपर, इंटर बैंक में डॉलर 6 पैसे महगा, प्यमत 277 रुपए 45 पैसे हो गई, तरे आज मजी दो परवास ने पा से जाई तलबा को वतन वापस लाया गया, पैर्मिन पी टी आई और शामेमूद कुरेशी की साइफर अपीलों पर समात, आज दोबारा होगी, गुजशता रोज, दौराने समात, जस्टिस मिया गुलहसन और अंग्जेव ने, F.I.A. से सिस्तफा किया, कि साइफर में क्या था जिस मालुमात से हिरा फेरी की गई, क्या साइफर का यही मतन था कि साविक चेर्में पी टी आई को ना हटाया तो नतायज होंगे, F.I.A. प्रोसीक्यूटर ने कहा, बिल्कुल यही मैसेच था, साविक चेर्में खुद तस्लीम कर रहे हैं, चीफ जिस्टिस आमिर पार की हिदायत, वजीर आला पंजाब, मर्यम नवास राहनुमा, आई पी पी और उन चोहधरी की मुलाकात, लाहोर में जारी तरक्याती मनसूबों और सियासी उमूर पर तबादेख्यार, मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें, O.P.TV ग्लोबल जादिन याद रखिए, ये ओवर्सीज पाकिसानियों का प्रोगाम है, दुनिया भर में जहाँ जहाँ पाकिसानिया अबाद हैं, हम उनकी बात करते हैं, और उनके उपिनियन और उनके खेराद आप तक पचाते हैं, और हम पाकिस्तान की तस्थीर भी पेश करते हैं, याद रखिए, देखते रहें, ओपी टीवी ग्लोबल अवर्रिव्यर, एनिवर, एनिटाइम, और और अल्सो सब्सक्राइब ओपिटिवी ग्लोबल, भुलिये नहीं, आज ही हमार प्रोगाम को सब्सक्राइब करें, और हां हमारी हर प्रोगाम को लाइक भी करें देखते रहें प्रोगाम और पीश करते रहेंगे आप के लिए प्रोगाम याद रखिए भूरिया नहीं इससे पर ब gef कि याप बूल जाएं टीवी बंद्ध से पहले पूल बंद्ध करने से पहले प्रोगाम को सब्सक्राइब दिखीजे आप देख रहे हैं O-P-T-V-Global अबर फूजन is a company run by clinicians when we are looking at a patient we are looking at the patient's medical needs first patient is in the comfort of his or her home they're watching the TV they're doing their chores while the infusion is going on and patient scope and deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting home infusion all in all is a winning place for getting infusions done it is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge you can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes American education for foreign students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States AM EDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide there are no limits to learning and with AM EDFS you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace no matter where you are in the world our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge the best part is that you can learn these courses in your desired duration we offer countless courses in various disciplines many courses are available including business information technology programming and project management our mission is to make high quality education accessible globally for more information visit our website www.ametfs.com or call us on 1909-5762-982 www.ametfs.com or call us online for our company www.ametfs.com or call us online for locale ottv is now available on rocco please tune into rocco फोटिे सिर्फृ। 근कस मीन कशूब धुआआइ